दोस्तों, mahendra singh dhoni के संन्यास के बाद सबसे बड़ा फायदा किसको, ये सवाल इंडियन क्रिकेट में काफ़ी गूंज रहा है। कोई कह रहा है विराट कोहली को, तो कोई कह रहा है Rishabh Pant को। इसी पर हमारा सवाल है कि अगर विकेट कीपर की दृष्टि से देखा जाए तो mahendra singh dhoni का रिप्लेसमेंट के तौर पर Rishabh Pant को सबसे आगे पाया जा रहा है। इसी पर हम आपसे सवाल पूछ रहे हैं, क्या mahendra singh dhoni के तौर पर Rishabh Pant Team India में अपनी जगह बना पाएंगे या नहीं? क्या आपको लगता है कि Rishabh Pant mahendra singh dhoni की बराबरी कर पाएंगे या नहीं? हमें कमेंट बॉक्स में अपना जवाब देना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप dhoni के फ़ैन हैं और आपको लगता है कि Rishabh Pant dhoni की जगह नहीं ले पाएंगे तो कमेंट बॉक्स में dhoni लिखें। अगर आपको लगता है कि Rishabh Pant mahendra singh dhoni की जगह ले लेंगे और वो भी एक बेहतरीन खिलाड़ी हैं तो कमेंट बॉक्स में Rishabh Pant लिखें। हालांकि Team India काफ़ी लंबे समय से Rishabh Pant को mahendra singh dhoni के स्थान पर जमाने की कोशिश कर रही है, लेकिन Rishabh Pant का प्रदर्शन लगातार अच्छा नहीं रहा। हालांकि बीच-बीच में वो शानदार प्रदर्शन करते हैं, लेकिन Team India में वो अपनी स्थायी जगह नहीं बना पाए हैं। बीच में तो ऐसा हुआ कि भारत को एक टेम्परेरी wicket keeper KL Rahul के तौर पर खिलाना पड़ा और केएल राहुल से ही विकेट कीपिंग कराई गई। Rishabh Pant वैसे तो बेहतरीन खिलाड़ी लगते हैं, लेकिन mahendra singh dhoni से जब कंपेयर किया जाता है तो mahendra singh dhoni के आसपास वो कहीं पर भी नहीं ठहरते। mahendra singh dhoni के संन्यास के बाद फिर से एक बार ये सवाल उठ गया है, क्या Rishabh Pant Team India में अपनी जगह mahendra singh dhoni के तौर पर बना पाएंगे या नहीं? हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय देना आप बिल्कुल ना भूलें। अगर आप dhoni को बेस्ट मानते हैं और आपको लगता है कि Rishabh Pant dhoni की जगह नहीं ले पाएंगे तो फिर dhoni कमेंट बॉक्स में लिखें। अगर आप Rishabh Pant के फ़ैन हैं और Rishabh Pant को बेहतरीन खिलाड़ी मानते हैं तो Rishabh Pant लिखें। या आप किसी तीसरे खिलाड़ी को विकेट कीपर बल्लेबाज के तौर पर Team India में देखना चाहते हैं तो उस खिलाड़ी का नाम भी कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। और हाँ, अगर आप mahendra singh dhoni के सच्चे फ़ैन हैं तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।